Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको गर्भ में लड़का होने पर अगर आपके ब्रेस्ट, कमर और पेट से आप जान सकते हैं इनमें क्या बदलाव आते हैं, जिनसे आप एक साथ ही आपको तीन लक्षण बताने वाले हैं। इन तीनों जगहों पर आपका क्या क्या बदलाव देखने को मिलेगा जिसे आप आसानी से पता कर सकते हैं। आइए दोस्तों जान लेते हैं, लेकिन उससे पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर साइड में बेल बटन को दबा के मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल बटन को ज़रूर दबाएँ और कमेंट बॉक्स में ओम गंगणपति नमः अवश्य ही लिखें। दोस्तों सबसे पहले अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आप जानना चाहती हैं तो इस वीडियो को आप पूरा ही देखें। अगर उत्सुकता आपके अंदर बनी हुई है, हमारा बेटा बेटी में भेदभाव करना नहीं है, अगर आप जानना चाहते हैं, उत्सुकता बनी हुई है तो आप इस वीडियो को ज़रूर ही देखें। तो दोस्तों अगर आपको अपने सबसे पहले ब्रेस्ट की बात करते हैं, थर्ड मंथ से अगर आपके ब्रेस्ट में भारीपन आ चुका है और एकदम जो आपकी निप्पल्स है वो डार्क पड़ गई है और कालापन आ चुका है दोस्तों, ये beta hone ki निशानी मानी जाती है। दूसरा दोस्तों, अगर आप उसको दबाते हैं और उसमें पानी सा निकलता है, दूध सा निकलता रहता है गाढ़ा, और वो दूध पीले कलर पर अगर है, पीलेपन पर, तो दोस्तों ये beta hone ki निशानी मानी जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों, अगर आपका जो पेट है वो किस आकार का होना चाहिए लड़के के टाइम पर, किस तरीके का दिखता है। अगर आप आपका जो पेट है वो अंडा शेप आकार का है और वो भी आपको पाँचवें छठवें महीने से सही से पता लगता है, अंडा शेप आकार का है, नीचे की साइड लटका हुआ है, यानी कि मटके टाइप का जो होता है, तो दोस्तों ये beta hone ki बेहद खास निशानी मानी जाती है, जो कि मेरे बेबी बॉय के टाइम पर भी सेम मुझे देखने को मिली थी। तीसरे लक्षण की बात करते हैं दोस्तों, वो है आपकी जो मैंने बताया आपको कमर, पेट और आपका ब्रेस्ट। दोस्तों अब रहती है कमर। कमर से आप कैसे जान सकते हैं, अगर आपकी जो हिप्स हैं काफ़ी बड़े हुए दिखते हैं आपको, फैट में नज़र आ गए हैं और कमर में आपके रेगुलर दर्द बना रहता है, आप ये नोटिस करेंगे तीसरे महीने से आपको बहुत दर्द रहेगा, कमर में कूलों में ज़्यादा दर्द रहेगा आपको, साइडों में। तो दोस्तों ये beta hone ki निशानी है और आपकी कमर में फैट आ गया है काफ़ी ज़्यादा, पेट आपका कम दिखता है, कमर ज़्यादा दिखती है बड़ी हुई, तो दोस्तों ये beta hone ki बेहद खास निशानी मानी जाती है। अगले लक्षण की बात करते हैं दोस्तों, अगला जो लक्षण है हमारा बहुत ही खास और सटीक लक्षण है दोस्तों। अगर आपकी प्राइवेट पार्ट में दर्द रहता है, बहुत ज़्यादा पेन रहता है, आपको लगता है कि अब बच्चा होने ही वाला है, सातवें महीने से इस तरीके से आपको लगता है, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है beta hone के टाइम पर ये लक्षण अक्सर दिखाई देता है। वैसे ये लक्षण आपको छठवें महीने से ही आपको नज़र आने लग जाएगा, लेकिन सातवें महीने पर थोड़ा ज़्यादा नज़र आता है, तो आप क्लियर जान पाएंगे। तो ये beta hone ki निशानी मानी जाती है। अगला लक्षण है दोस्तों हमारा बहुत ही सटीक लक्षण है, वो भी अगर आपको सोना बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, आपको सो नींद नहीं आती है, काम में आपकी रुचि बढ़ गई है, आपको काम करने का मन करता है, फुर्ती आपके अंदर बनी हुई है, तो दोस्तों ये beta hone ki निशानी मानी जाती है। दोस्तों ये निशानी जो है बिल्कुल ख़ास होती हैं और पक्की निशानी होती हैं। दोस्तों अगर इनमें से आपको दो भी मिल जाए ना, आप कंफर्म पूरी तरह हो सकते हैं कि आपको 85% आपको लड़का ही होने वाला है।